Guys, welcome back to my channel Beauty Bites और मैं हूं अंजलि। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर करने वाली हूं जो कि बहुत ज़्यादा सिंपल है, बहुत ज़्यादा इजी है और बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव भी है। इसके मैं पहले फ़ायदे बता दूं। इस रेमेडी को अगर आप हफ्ते में एक बार भी अगर आप कर लेंगे, अपने फेस पे लगा लेंगे, फेस के लिए ही ये रेमेडी है, तो आपके फेस में अगर आपकी स्किन हो गई है डेड, यानी अगर आपकी स्किन हो गई है डल, कोई जान नहीं है उसमें और फेस पे ब्लैकनेस आ गई है, काला पड़ गया है चेहरा, या फिर कील मुहासों की दिक्कत के बाद जो दाग या धब्बे रह जाते हैं फेस पे, अगर वो प्रॉब्लम अगर आपके फेस पे रह गई है, आपके फेस पे झाइयाँ हो गई हैं और ड्राई हो गई है अगर इस आपकी स्किन, तो ये रेमेडी उसमें आपको हेल्प करेगी। और अगर हफ्ते में आप इसको एक बार भी ट्राई कर लेंगे ना, तो इन सारी चीज़ों से आपको छुटकारा मिलेगा, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रेमेडी है। सो गाइज़, इस रेमेडी के लिए हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए aloe vera जेल। अगर आपके पास रॉ एलोवेरा है तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपके पास रॉ एलोवेरा नहीं है तो आप इस तरीके का aloe vera जेल भी यूज़ कर सकते हैं। ये पतंजलि का aloe vera जेल है और उस साथ में आपको चाहिए haldi. So guys, aloe vera gel के फ़ायदे हम सबको पता हैं और ये हमारे फेस को दाग धब्बे दूर करता है, हमारे फेस को रेजुविनेट करता है, हमारे फेस में, हमारी स्किन में जान ले आता है और पिंपल्स और एक्ने की अगर प्रॉब्लम है तो उसमें भी हमें इससे छुटकारा मिलता है। दूसरा, haldi आप सबको पता है कि एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ है इसके अंदर, तो अगर कील मुहासों की दिक्कत आपको बार बार होती है, बार बार फेस पे एक्ने हो जाते हैं, पिंपल हो जाते हैं, तो उससे आपको ये छुटकारा दिलाएगा। और साथ ही साथ अगर आपकी स्किन हो गई है अनइवन, यानी फेस काला पड़ गया है, डेड सेल्स आ गए हैं, ड्राई स्किन हो गई है, स्किन बहुत ज़्यादा रफ हो गई है, तो haldi उसमें आपको हेल्प करेगा, आपकी स्किन के जो टेक्सचर है उसको इम्प्रूव करेगा और आपकी स्किन पे लाएगा ब्राइटनेस और लाइटनेस। तो इसको बनाना कैसे है गाइस, यहाँ पे मैंने हाफ स्पून के करीब haldi ली है और करीब एक चम्मच के करीब मैं इसमें aloe vera जेल ऐड कर लेती हूँ। बहुत सिंपल रेमेडी है गाइज, आपको कुछ और एक्स्ट्रा कुछ एफर्ट्स करने की ज़रूरत नहीं है। अब मैंने aloe vera जेल और haldi को आपस में मिक्स कर लेना है अच्छे से। ये देखिए, बहुत जल्दी ये आपस में मिक्स हो जाएगा और आपने इसको डायरेक्टली अपने फेस पे अप्लाई करना है और फेस पे आपने इसको कम से कम पाँच मिनट की मसाज के बाद पाँच मिनट आपने इसको छोड़ देना है और उसके बाद अपना फेस जो है वॉश कर लेना है। और जब ये रेमेडी अप्लाई करें तो उससे पहले भी अपने चेहरे को साफ़ कर लें, यानी नॉर्मल पानी से अपने फेस को धो लें, ताकि अगर हमारे फेस पे कोई डर्ट वगैरह है तो वो क्लीन हो जाए। तो ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया। अब मैं इसको अपने फेस पे पाँच मिनट की मसाज के बाद इसको छोड़ दूंगी और पाँच मिनट के बाद फिर धो लूँगी, यानी टोटल हमें इसमें दस मिनट का टाइम चाहिए।
सो गाइस, पाँच मिनट की मसाज करने के बाद और पाँच मिनट वैसे ही रखने के बाद मैंने अपना फेस जो है वॉश कर लिया है और फेस पूरा तरह क्लीन हो चुका है। सो गाइज़, बेटर रहेगा कि अगर आप बाहर की फेयरनेस क्रीम अप्लाई ना करें और घर पे ही इस तरह की रेमेडीज़ ट्राई करें तो वो ज़्यादा इफेक्टिव होती हैं और आपकी स्किन के लिए अच्छी भी होती हैं। सो गाइज़, सिर्फ एलोवेरा जेल और haldi मिलाने से ही हमारे स्किन का जो टेक्सचर है वो इम्प्रूव होता है, ब्राइटनेस बढ़ती है हमारे फेस की और रंग निखरता है और एक्ने पिंपल की प्रॉब्लम नहीं होती है। ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स बार बार हो जाती हैं तो उसमें भी आपको हेल्प मिलती है, आपकी स्किन रेजुविनेट होती है, आपकी स्किन खिल के बाहर आती है। और जो अनइवन अगर आपकी स्किन है तो उसमें भी आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी और आपकी स्किन का टेक्सचर इंप्रूव होकर इवन टोन आपको देगा। So guys, I hope you like the video. आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी, एक बार जरूर ट्राई करना, बहुत अच्छी रेमेडी है। और अगर आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ मुझे लाइक कर देना।